अगर आपको कहें कि आप 100 साल तक जी सकते हैं, आप यकीन करेंगे? नहीं ना, पर यह संभव है। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे अनुरोध है, वीडियो पूरा देखें। जापान के लोग इतनी लंबी उम्र तक कैसे जी पाते हैं, क्या आपको पता है? अगर आपको नहीं पता तो हम आपको इसके बारे में पूरी जानकारी बताएंगे। जापान ने टेक्नोलॉजी में इतनी उन्नति कर ली है जिससे उनका जीवन आसान हो गया है। वहीं दूसरी तरफ इसकी वजह से हमारी फिजिकल एक्टिविटी कम होती जा रही है, क्योंकि जो काम हम पहले अपने हाथों से किया करते थे उसकी जगह आज रोबोट, मशीन और रिमोट ने ले ली है। लेकिन आपको यह जानकर बहुत हैरानी होगी कि जापान एक ऐसा देश है जो कि टेक्नोलॉजी और नए नए आविष्कारों के क्षेत्र में सभी देशों से आगे होने के बावजूद भी विश्व के सबसे सेहतमंद देशों की श्रेणी में आता है। पर जापान में इससे उलट है। वो लोग अपनी फिजिकल एक्टिविटी पर बहुत ज्यादा ध्यान देते हैं और अपनी जिंदगी में इन मंत्रों को अपनाते हैं जिनसे वो 100 साल की उम्र को पा लेते हैं। तो चलिए जानते हैं जापानियों की रोज की दिनचर्या या फिर लंबी उम्र जीने का राज। अगर ये कहा जाए कि एक व्यक्ति ने 112 बसंत देखे तो शायद आप यकीन ना कर पाएं, क्योंकि आज के जमाने में लोग इतना जी जाएं कम ही होता है। जापान के मसाजो नोनाका दुनिया के सबसे ज्यादा जीने वाले पुरुष हैं, जिनकी उम्र 112 साल और 259 दिन है। ये एक रिकॉर्ड है और इसलिए Guinness Book of World Record ने इन्हें हाल ही में इस अवार्ड से नवाजा है। मसाजो से पहले स्पेन के फ्रांसिस्को ओलिवेरा के पास ये रिकॉर्ड था, जो इसी साल जनवरी में 113 साल की उम्र में चल बसे थे। जापान के मसाजो नोनाका की उम्र 112 साल और 259 दिन है। 25 जुलाई 1905 को जन्मे मसाजो नोनाका होकाइडो आइलैंड के एशहोरो में रहते हैं। इतने बूढ़े होने के बावजूद भी मसाजो अपनी व्हील चेयर पर बैठकर खुद ही आते जाते हैं। इतने लंबे जीने का राज क्या है? इस पर मसाजो का कहना है कि वो हॉट बाथ लेते हैं और खूब मिठाई खाते हैं। लेकिन इस पर उनकी बेटी का कहना है कि मसाजो इस तरह का जीवन जीते हैं जहां उन्हें तनाव नहीं होता। स्ट्रेस फ्री रहना ही उनकी लंबी उम्र का सबसे बड़ा कारण है। जापान के 67,800 शतायु लोगों में से एक हैं Masazo Nonaka. Ministry of Health, Labour and Welfare के मुताबिक वो जापान के 67,800 शतायु लोगों में से एक हैं। जापान दुनिया में सबसे ज्यादा बूढ़े लोगों वाला देश है, जहां की औसत उच्च लाइफ एक्सपेक्टेंसी पुरुषों के लिए 80.98 और महिलाओं के लिए 87.14 है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यही है कि यहां के लोग पूरी दुनिया की तुलना में सबसे ज्यादा कैसे जी पाते हैं? क्या है वो कारण जो इन्हें दीर्घायु बना रहे हैं? भारत से जापानियों का लाइफस्टाइल किस तरह अलग है?
खान पान सबसे बड़ी वजह तो जापानियों का खान पान ही है। जापानी चावल, सब्जियां और मछली अच्छी तरह खाते हैं। साथ ही फर्मेंट किया हुआ सोया और सीवीड यानी समुद्री शैवाल का खाने में होना ये बताता है कि उन्हें विटामिन, मिनरल्स और फायदेमंद फाइटोकेमिकल्स की कोई कमी नहीं होती है। भारतीय खान पान में फर्मेंटेड सोया का इस्तेमाल नहीं किया जाता और ना ही समुद्री शैवाल का। जापानी छोटी प्लेट्स में छोटे छोटे मील्स खाते हैं। उनके खान पान का तरीका भारत की तुलना में बहुत अलग है। जापानी खाने को मुख्यतः स्टीम किया जाता है। इसके अलावा फर्मेंटेशन के साथ साथ पैन में ग्रिलिंग, भूनना, हल्का फ्राई करना और धीरे धीरे पकाया जाना जापानी कुकिंग का हिस्सा है। साथ ही खाने में कम से कम एक प्याला सूप का होना भी जरूरी है। जबकि भारत का खान पान काफी अलग है। यहाँ तो सब्जियां जितने ज्यादा तेल में बनती हैं उसे उतना स्वादिष्ट माना जाता है। कॉफी कम और चाय ज्यादा पीते हैं जापानी। चाय में कॉफी की तुलना में एंटीऑक्सीडेंट्स ज्यादा होते हैं। चाय भारतीय भी खूब पीते हैं, लेकिन जापानियों की चाय हम भारतीयों की चाय से एकदम अलग है, बिना दूध की, और वो चाय की हरी पत्तियों का इस्तेमाल करते हैं जिससे उसमें क्लोरोफिल और एंटीऑक्सीडेंट्स बरकरार रह सके। जापानी हमेशा ताज़ा खाना खाते हैं, बहुत ज़्यादा ताज़ा। जितनी ताज़ा सब्जियां उतनी ही ताज़ा मछली और अनाज भी। जबकि भारत में तो विदेशों की तर्ज पर फ्रोजन फूड काफी प्रचलन में आ गया है। हम सप्ताह भर की सब्जियां फ्रिज में स्टोर करके खाते हैं। यही नहीं, बहुत से लोग एक ही खाने 2-3 दिन तक चला लेते हैं। जापानी लोग खाने के लिए छोटी प्लेट्स का इस्तेमाल करते हैं, जिससे खाने की मात्रा बहुत सीमित होती है। खाने में बहुत कुछ हो सकता है, लेकिन सब कुछ कम पोर्शन में। जीवन शैली। जापानी लोग आने जाने के लिए पब्लिक ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल करते हैं, यानी पैदल ज्यादा चलते हैं। कार वहां लग्जरी समझी जाती है। लोग घंटों बैठकर काम करने की जगह खड़े होकर काम करते हैं। इसके साथ साथ वहां दिन की शुरुआत राजियो टासो से होती है। यह एक तरह का जापानी व्यायाम है। और भारत में देखिए, इंसान 9 से 5 की नौकरी बैठे बैठे निकाल देता है। इसके अलावा पैदल चलने का प्रचलन यहाँ कम ही होता जा रहा है। यूनिवर्सल हेल्थ केयर 1960 से जापान में एक अनिवार्य हेल्थ केयर सिस्टम है जो जीडीपी का केवल 8% है। लोग इससे स्वास्थ्य लाभ ले रहे हैं। एक जापानी एक साल में करीब एक दर्जन से भी ज्यादा बार चेकअप कराने अपने डॉक्टर्स के पास जाता है। यानी तनाव तो लेना ही नहीं, सीधे डॉक्टर को दिखाओ। और जाहिर है जब तनाव नहीं होगा तो इंसान ज्यादा जिएगा ही। और यहाँ चिकित्सा संबंधी ऐसी कोई सुविधाएं लोगों को नहीं मिलती। यहाँ लोग तब तक डॉक्टर के पास नहीं जाते जब तक मामला गंभीर ना हो।
स्वच्छता। जापानी स्वच्छता को लेकर बहुत ऑब्सेस्ड हैं। उनकी संस्कृति में शिंटोइज्म की परंपरा है, जिसका उद्देश्य पवित्र करना होता है। वहां रोजाना 2 बार नहाना बहुत आम बात है। और भारत में लोग भले ही घर को साफ कर लें, लेकिन सड़कों को कूड़ा घर समझते हैं। भारत के लोग स्वच्छता पर इतना ध्यान देते तो देश के प्रधानमंत्री को स्वच्छता अभियान न चलाना पड़ता। ऐसा नहीं है कि जापानी जो कर रहे हैं वो कुछ अनोखा है। हम सभी जानते हैं कि अच्छी जीवन शैली अपनाकर लंबी उम्र पाई जाती है। बहुत से लोग एक्सरसाइज भी करते हैं और कम तला खाना भी खाते हैं, लेकिन जो चीजें सबसे ज्यादा जरूरी है वो है मजबूत इच्छा शक्ति और अनुशासन। जीवन में अगर ये सब भी आ जाए तो कुछ भी नामुमकिन नहीं है। भारतीय महिलाएं तो व्रत रखकर अपने पति और बच्चों की उम्र बढ़ा रही हैं। उससे उम्र बढ़ती है या नहीं ये तो बहस का विषय है, लेकिन हाँ, अगर जीवन शैली बदल लेंगे तो निश्चित तौर पर दीर्घायु हो सकते हैं।